Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे जीन मॉडिफाइड मस्टर्ड के बारे में। भारत सरकार ने स्वदेशी रूप से विकसित आनुवंशिक रूप से संशोधित सरसों के बीज के लिए एनवायरनमेंट क्लियरेंस दे दिया है। नवीनतम निर्णय ने इसकी पहली आनुवंशिक रूप से संशोधित खाद्य फसल के वाणिज्यिक उपयोग का मार्ग प्रशस्त किया है। जीन मॉडिफाइड मस्टर्ड के बारे में बात करें तो जेनेटिक इंजीनियरिंग से जुड़ी पर्यावरण एवं वन मंत्रालय की एक कमेटी ने GM mustard के बीज तैयार करने और इसकी बुआई से जुड़े परीक्षण करने की इजाज़त दे दी है। इस परीक्षण में यह देखा जाएगा कि जीएम सरसों की वजह से मधुमक्खियों और उन दूसरे कीट पतंगों को कोई नुकसान तो नहीं होगा जो परागण में मदद करते हैं। यह इजाज़त इस मायने में अहम है कि इससे भारत में तैयार की गई पहली ट्रांसजेनिक हाइब्रिड मस्टर्ड यानी GM mustard की खेती का रास्ता खुल सकता है। भारत सरकार द्वारा एक नोटिस जारी कर उसमें ट्रांसजेनिक सरसों की फसल के लिए उच्चतम स्तर की मंजूरी की पुष्टि की गई है, जिसे रेपसीड के रूप में जाना जाता है। भारत जीनोम संपादित पौधों के विकास के लिए नियमों को सुव्यवस्थित करता रहा है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने प्रौद्योगिकी को आशाजनक भी कहा है क्योंकि यह बड़ी आर्थिक क्षमता प्रदान करती है। जीन संशोधित सरसों के महत्व की अगर बात करें तो भारत के कई वैज्ञानिकों और कृषि विशेषज्ञों ने भी जीन संशोधित फसलों की तेजी से निकासी का आह्वान किया है, क्योंकि तेजी से शहरीकरण और अनिश्चित मौसम के कारण बदलते भारत का कृषि क्षेत्र सिकुड़ रहा है। इससे चावल और गेहूं जैसे मुख्य खाद्यान्नों के उत्पादन को भी खतरा बढ़ा है। हालांकि कुछ रूढ़िवादी राजनेता और वकालत करने वाले समूह इस विश्वास के साथ प्रयोगशाला परिवर्तित फसलों का विरोध कर रहे हैं क्योंकि जीन संशोधित फसलें खाद्य सुरक्षा और जैव विविधता से समझौता कर सकती हैं और यह फसल भविष्य में स्वास्थ्य के लिए खतरा भी पैदा कर सकती हैं। भारत विश्व में खाद्य तेलों का सबसे बड़ा आयातक है, जिस पर देश सालाना दसियों अरब डॉलर खर्च करता है। देश अर्जेंटीना, इंडोनेशिया, ब्राज़ील, रूस, मलेशिया और यूक्रेन से अपनी मांग का 70% से अधिक पूरा करता है। जीएम सरसों पर पर्यावरण मंत्रालय की कमेटी ने क्या किया है? तो पर्यावरण मंत्रालय की कमेटी ने सलाह दी है कि जीएम सरसों DMH 11 का बीज तैयार किया जा सकता है। यह जीएम सरसों की खेती शुरू करने से पहले का एक अहम कदम है। कमेटी ने DMH 11 की हाइब्रिड वैरायटी बनाने की सलाह दी है।
अब यह भी देखा जा सकेगा कि DMH 11 पर सरसों की फसल में लगने वाली स्टेम रॉट, फंगस और दूसरी बीमारियों का असर होता है या नहीं। जीएम तकनीक की अगर बात करें तो जीएम यानी जेनेटिक मॉडिफाइड एक वैज्ञानिक तकनीक है। कृषि में इसका इस्तेमाल उन्नत किस्मों के विकास के लिए किया जा रहा है। यह किस्म जलवायु परिवर्तन के दुष्परिणामों के बीच भी बेहतर उत्पादन देती है। विशेषज्ञों की माने तो जीएम तकनीक में जीवों और पौधों के डीएनए को अप्राकृतिक रूप से बदल दिया जाता है। इस वैज्ञानिक प्रक्रिया में वनस्पति का जीन निकालकर दूसरे में ट्रांसफ़र किया जाता है। जीएम सरसों में भी कुछ ऐसे ही प्रयोग किए गए हैं। सरसों के फूल में स्व परागण रोककर नर नपुंसकता पैदा की गई है। इसके बाद हवा, तितली, मधुमक्खी और जीवांशों के परागण से Dhara Mustard 11 सरसों तैयार हुई है। इसी तकनीक से बीटी कपास को भी तैयार किया गया है, जिसे साल 2022 में मंजूरी मिली थी। जीएम सरसों का विरोध भी किया जा रहा है, तो अभी हम देखते हैं कि ये क्यों हो रहा है। भारत में सरसों की खेती के साथ मधुमक्खी पालन का भी चलन है। सरसों से बेहद अच्छी क्वालिटी का शहद मिलता है। देश विदेश में सरसों के प्राकृतिक शहद की काफ़ी मांग रहती है, लेकिन Dhara मास्टर 11 जीएम फसलों की खेती को लेकर कई हरित समूह और मधुमक्खी पालकों ने इसका विरोध किया है। इसका मुख्य कारण है कि मधुमक्खियां सरसों का परागण करके शहद इकट्ठा करती हैं, लेकिन कई देशों में चिकित्सा के गुणों के कारण जीएम मुक्त सरसों से तैयार शहद ही इस्तेमाल किया जाता है। यही कारण है कि जीएम सरसों की खेती से न सिर्फ शहद की क्वालिटी प्रभावित होगी, बल्कि शहद का निर्यात भी कम हो सकता है। इस मामले में मधुमक्खी पालन के क्षेत्र में कार्यरत confederation of apiculture industry CAI का मानना है कि भारत में जीएम सरसों की खेती होने पर लाखों मधुमक्खी पालकों को अपना शहद निर्यात करने के लिए गैर जीएम फसल परीक्षण से गुजरना होगा। ये परीक्षण काफ़ी महंगा होता है, जो मधुमक्खी पालन की लागत और चिंताओं को बढ़ा देगा। विशेषज्ञों की माने तो genetically modified सरसों की खेती से करीब 10 लाख मधुमक्खी पालक की आजीविका प्रभावित हो सकती है। इसके साथ ही आज का हमारा ये वीडियो यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.